हाई एवरिवान आज मैं आप लोगों के साथ मेरा नाइट टाइम स्किन केर रूटेन शेयर करने वाली हूँ सो इदाओड ने डिले लेट्स केट स्टार्टिड पहले में मेरे फेस को एक ओयल बेस्ट क्लेंजर से क्लीन करूंगी इससे क्या होगा ना जितने भी मेकप या फिर डर्ट जो की ओयल में सुल्यूबल होंगे वो सब बहुत आसानी से निकल लाएंगे मेरे फेस पे चाहें मेकप हो या फिर नहीं मैं हर दिन इससे अपना फेस क्लीन करती हूँ ताकि मेरा फेस बहुत अच्छे से क्लीन हो जाए उसके बाद मैं एक वाटर बेस्ट क्लेंजर यानि की फेस स्वस से अपना फेस साप करूंगी ताकि जो बचा कुछा डर्ट होंगे वो भी निकल लाएंगे फेस स्वस करने के बाद मैं आइदर मेरे फेस को एर ड्राइ होने देती हूँ नहीं तो कॉटन के हेल्प से उसको ड्राइ करती हूँ और मैं ना पूरा ड्राइ नहीं करूंगी मैं थोड़ा डैम्प ही रहने दूंगी क्योंकि इसके बाद मैं hydrating serum लगाने वाली हूँ और hydrating serum को हमेशा ही damp skin में लगाना चाहिए तो इसलिए मैं उसको थोड़ा सा damp रहने दूँगे इस टेप में मैं hyaluronic acid serum और niacinamide serum ये दोनों को alternate करके लगाती हूँ कल मैंने hyaluronic acid serum लगाया था इसलिए आज में niacinamide लगाऊंगी hyaluronic acid serum और niacinamide serum दोनों ही hydrating serum है और मैं इसके बाद retinol लगाने वाली हूँ इसलिए एक hydrating serum को उससे पहले लगाना थोड़ा जरूरी है क्योंकि retinol face को थोड़ा dry कर देता है उसके बाद मैं retinol लगाती हूँ ये एक anti-aging serum है ये fine line wrinkles ये सब को reduce करता है और कोने से भी prevent करता है और आपके जो dark spots होते हैं hyperpigmentation होते हैं इसको भी reduce करने में help करता है मैं usually इसको week में 5 days लगाती हूँ मैं जिस दिन exfoliate करती हूँ उसी दिन और उसके अगले वाले दिन retinol नहीं लगाती हूँ वो दो दिन को छोड़के मैं बाकी 5 दिन इसको लगाती हूँ lastly आता है moisturizer moisturizer लगाना आप कभी ना भूलना क्योंकि moisturizer जो है आप उससे पहले जितने भी serum लगाए हो वो सबको seal करके रखने में help करता है और face को hydrate भी करता है तो इसलिए कभी भी moisturizer को skip नहीं करना है तो ये था मेरा बहुत ही simple सा night skincare routine अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share and subscribe करना ना भूले मिलते हैं next video में बाई